यश और कीर्ति किसे नहीं चाहिए? मित्रों, सभी जातक और जातिकाओं को अपने जीवन में यश और कीर्ति चाहिए। कहाँ से मिलती है यश और कीर्ति? मित्रों, मिलती है वो सूर्य पर्वत से। सूर्य पर्वत बैठते हैं हमारी अनामिका यानी रिंग फिंगर के नीचे वाले पर्वत पे। यश और कीर्ति के कारक हैं सूर्य, हमारे विस्तार के और हमारी प्रतिष्ठा के कारक हैं। कितना पावर दिया गया है समुद्र शास्त्र में? इनको 35 परसेंट पावर दिया गया है। सूर्य को सबसे ज़्यादा पावरफुल सूर्य होते हैं। 35 परसेंट शक्ति मतलब एक तिहाई हमारी पूरी हथेली में जितने भी लाइन है, पर्वत है और उंगलियाँ, अंगूठा सब समस्त ज्योतिष मिलाकर जो उसका 35 परसेंट जो ज्ञान है और जो कारक है वो सूर्य का पर्वत हमें देता है। तो मित्रों, आज हम सूर्य के पर्वत पे बात करेंगे कि किस प्रकार होना चाहिए और कैसे कैसे हमें यश और प्रसिद्धि ये सूर्य का पर्वत हमको देता है। तो मित्रों, यदि सूर्य अगर आपको यश और कीर्ति देने वाला है तो सबसे पहले मित्रों, ये आप उंगली के प्रथम पोरवे में देखिए, अगर आपको शंख का निशान बना हुआ है ऐसा गोल गोल, तब यश और कीर्ति बेशुमार मिलती है और ऐसा जातक जो होता है वो विद्वान की श्रेणी में आता है। अच्छा ज्ञान होता है और अपने ज्ञान से वो आगे बढ़ता है। उंगली की कुछ प्रॉपर्टीज़ को हम देखेंगे। देखिए, इस उंगली में तीन पोरवे हैं, एक और ये दो, एक, दो और तीन, तीन पोरवे होते हैं। तो मित्रों, अगर बीच वाला पोरवा बड़ा है और लंबा है, इन दोनों पोरवों के मुकाबले थोड़ा भी बड़ा हो, एक सेंटीमीटर बड़ा हो, आधा सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर भी बड़ा हो, तो ऐसे व्यक्ति बहुत धनी होते हैं। क्योंकि हमारी उंगली में जो भी बीच वाले जितने भी पर्वत हैं, बीच वाले जो पूर्वे हैं, जब जब वो बड़े होंगे उस उस प्रॉपर्टी में या उस उस पर्वत के हिसाब से जो भी कारक होते हैं और जो प्राप्तियां होती हैं वो विस्तारित हो जाती हैं, बहुत बढ़ जाती है।
तो मित्रों मित्रों अगर बीच वाला पोरवा सूर्य पर्वत पे, सूर्य पर्वत की उंगली का ये वाला पर्वत अगर बड़ा है तो व्यक्ति धनी होगा, प्रसिद्ध होगा और बहुत सारे लोग उसका गुणगान करेंगे। वो कर्मयोगी भी होगा। जिस काम में वो हाथ डाल दे उसमें उसको कर्म योग की प्राप्ति होके ही रहेगी। और मित्रों, इसकी एक प्रॉपर्टी बहुत अच्छी है कि जब ये पोरवा बड़ा हो जाता है तो व्यक्ति अभिनेता बनता है, बड़ा अभिनेता। और ऐसे लोग अपनी जो काम करते हैं उसकी रॉयल्टी से पैसा कमाते हैं, उनकी आगे वाली पुश्त भी धनवान रहती है। तो बीच वाला पोर्शन अगर आपका अच्छा बड़ा है तो विस्तार मिलेगा ही मिलेगा, प्रसिद्धि मिलेगी। कॉपीराइट, पेटेंट जैसी कुछ चीज़ों का आप आविष्कार करोगे और उससे धन की प्राप्ति भी होगी। सूर्य का पर्वत खास तो हमें देता है यश और कीर्ति, लेकिन इसके अलावा साहित्य, फिर हमारे कर्म में चमक दमक, हमारा कितना उत्साह है जिसको हम सेलिब्रेशन कहते हैं, फर्टिलिटी, संतान उत्पादन करने वाला भी यही ग्रह है। संतान से जो सुख मिलता है, जो इज्जत मिलती है, पिता से जो सुख मिलता है, जो इज्जत मिलती है, उसके कारक सूर्य देवता है। और इसके आगे हम देखते हैं, अगर सूर्य पर्वत की उंगली जो अनामिका है ऊपर से अगर नुकीली हो जाती है, अगर ऊपर से नुकीली हो जाती है तो व्यक्ति, लेकिन उंगली थोड़ी हाइट ले ली हुई होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, और अगर नुकीली है तो ऐसा व्यक्ति कला प्रेमी होता है। आपने देखा होगा बड़े म्यूजिशियन, बड़े डांसर और पर्यावरण में काम करने वाले इंजीनियर्स, इनकी ऊपर से नुकीली उंगली होती है और बहुत अच्छे ये डांसर और म्यूजिशियन बन सकते हैं। इनको रिनाउंड कहते हैं, बहुत नाम होता है इन लोगों का। यदि ये वाली उंगली, थोड़ा सा मैं इसकी इसकी हाइट से मैं आपको कंपेयर कर दूं, अगर अनामिका ये वाली उंगली पहली पहली उंगली जो हमारी तर्जनी है उससे अगर छोटी है, जैसा कि इस पिक्चर में आप देख रहे हैं, तब क्या होता है, तब कला के गुण कम होते हैं और यहाँ पे नेतृत्व के गुण ज़्यादा हो जाते हैं व्यक्ति में। हालांकि नेतृत्व भी एक कला है, लेकिन उस कला में ज्ञान भी बहुत बड़ा, एक गुरुत्व भी एक बहुत बड़ा, क्योंकि जो लीडर होता है वो बिना गुरुत्व के और बिना ज्ञान के तो हो ही नहीं सकता।
अब अगर ये वाली जो उंगली है अनामिका, अब अगर ये बड़ी हो जाती है, कितनी बड़ी हो जाती है? इस उंगली से बड़ी हो जाती है, हमारी तर्जनी से जब बड़ी हो जाती है तब हमको देती है कला, और कला भी ऐसी पुष्ट कला देती है, संचित कला देती है। वो कला कभी हमारा लोप नहीं होता उस कला में, वो कला पूरे जीवन भर बढ़ती जाती है। अब यदि अनामिका छोटी है, कितनी छोटी है, ये लगभग इसके बराबर आ जाए, मान लीजिए यहाँ यहाँ तक आ जाए, ये वाली उंगली के हमारी जो कनिष्ठा है, अब कनिष्ठा के बराबर में जब अगर ये इसकी हाइट हो जाती है, यानी कि हाइट अब कम हो गई, बहुत कम हो गई, तो बहुत कम अगर हाइट है तो ऐसा व्यक्ति अपने आप को प्रस्तुत नहीं कर पाता, प्रेजेंटे उसको प्रेजेंटेबल नहीं होता है। हाँ, वो गलत तरीके से, नेगेटिव तरीके से जुआ है, सट्टा है, इसमें वो डूब जाता है, इससे वो पैसे कमाता है, इसमें यश और कीर्ति नहीं मिलती। यश कीर्ति की फिर वही लाइन, ये जितनी लंबी होगी उतनी ज़्यादा आपको यश और कीर्ति ये लाइन, ये उंगली देकर जाएगी। तो जुआ सट्टा वाले आपने देखे कि लगभग उनकी जो उंगली है वो कनिष्ठा के बराबर ही होती है, ज़्यादा बड़ी नहीं होती है, इतनी बड़ी ही होती है जितनी बड़ी कनिष्ठा है। एक नई प्रॉपर्टी को देखते हैं मित्रों। यदि ऊपर वाले पोरवे पर किसी प्रकार भी अगर स्टार का चाइन साइन बन बन जाता है, ऊपर वाले में अगर स्टाइन अगर अगर स्टार का साइन बन जाता है तो व्यक्ति फिर वो धनी होगा और बहुत महान धनी होगा। अपने आसपास के क्षेत्रों में उसका बहुत नाम होगा, उसका लोग बहुत स्तुति गान करेंगे। और यही अगर स्टार का साइन नीचे वाले पर्वत पे आ जाता है, ऐसे नक्षत्र का या स्टार का साइन आ जाता है, तब ये धन की नदी बहा देता है। तो मित्रों, आप लोग अपनी अपनी हथेली में चेक करिए, ये नीचे वाला साइन धन की नदियाँ दरिया बहा देता है। नीचे वाले पोरवे पर सूर्य सूर्य की उंगली के नीचे वाले पोरवे पर यदि आप खड़ी लाइन देखते हैं, जैसे ऐसी जैसी इन जातिका के हथेली पर दिख रही है, तब ऐसे व्यक्ति विद्वान होते हैं और इनके ऊपर कुछ जिसको हम कहते हैं विशेषज्ञ ज्ञान होना एक अलग बात है और उस पट, उस उस व्यक्तिगत क्षेत्र में ज्ञान की महिमा इतना ज़्यादा हो जाना कि वो विद्वान की श्रेणी में आ जाए। तो ऐसे व्यक्ति विद्वान बहुत होते हैं जिनके नीचे वाले पोरवे पर लंबी लंबी लाइन होती है। वैसे लंबी लाइन यहाँ भी हो सकती है। तो यहाँ पे भी फिर वही अभिनय क्षमता और और ज़्यादा धन और और ज़्यादा कीर्ति को ये शो करता है। आगे चलते हैं मित्रों। ये है हमारी सूर्य पर्वत जिसकी हम बात कर रहे हैं। अब ये उंगली किस प्रकार होना चाहिए? ये उंगली सीधी खड़ी होना चाहिए, जैसे कि इस मॉडल हथेली में है। सीधी खड़ी हुई उंगली व्यक्ति को एक ऐसे जगह ले जाती है, एक ऐसे पद पर ले जाती है कि उसके बाद एक ऐसी अवस्था में ले जाती है कि व्यक्ति को मान सम्मान की भी ज़रूरत नहीं होती है और मान सम्मान जो है व्यक्ति के पास खुद चलकर आते हैं। लेकिन उसमें दिव्य साइन भी होने ही चाहिए। कुछ अच्छी लाइनें होनी चाहिए, कुछ अच्छी लाइनें होनी चाहिए ये वाले पूर्वे पर और ये वाले पूर्वे पर। स्पष्ट हो, चार हो, पाँच हो तो ये बहुत अच्छा रहता है। यदि आप देखें कि अगर तीनों पूर्वे में एक लाइन दौड़ जाती है, मान लीजिए कि ये तीन पूर्वे हैं और इन तीनों पूर्वों में एक लाइन दौड़ जाती है, तब व्यक्ति को व्यापारिक ज्ञान बहुत तगड़ा होता है। बहुत कम उम्र में ही व्यक्ति समझ जाता है कि व्यापार में पैसा कैसे कमाया जाता है। तो ये बहुत दिव्य साइन होता है अगर एक लंबी लाइन दौड़ जाती है तीनों पर्वतों पर। जब सूर्य की उंगली, शनि उंगली, ये जो हमारी मध्यमा है दूसरी उंगली, जब शनि की ओर झुक जाती है तो व्यक्ति के मन में यश, कीर्ति और सम्मान पाने की उत्कंठा बहुत तीव्र हो जाती है। व्यक्ति प्रयास करता है। जो आपने देखा है कि लोगों को सर्टिफिकेट मिल जाते हैं, लोगों को मेडल मिल जाते हैं, ये उस चीज़ को शो करता है। झुकी हुई उंगली जो होती है वो मान सम्मान चाहने की ओर इंगित करता है। व्यक्ति के कर्म ऐसे वो व्यक्ति करना चाहता है कि जिसको मान सम्मान प्राप्त हो, बड़े अवार्ड मिले, बड़े मेडल उसको मिले। तो मित्रों, ये कुछ जानकारी थी हमारी रिंग फिंगर अनामिका, जो सूर्य की ओर, जिसके नीचे सूर्य पर्वत का कार्यालय होता है।
मित्रों, सूर्य पर्वत से और अना, अनामिका उंगली से जुड़ी जानकारी आपको पसंद आई होगी तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मित्रों जाते जाते सब्सक्राइब ज़रूर करते जाना, आगे भी नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। स्टे ट्यून्ड। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।